इस दिनों बहुत सारे फॉन्द कोल्स बहुत सारे WhatsApp मेसाजज़ जो मुझे आये कि मैं एक Stock Trader कैसे बन सकता हूं, मैं एक Successful Stock Trader कैसे बन सकता हूं या मैं एक Professional Stock Trader कैसे बन सकता हूं दोस्तों इस वीडियो में आपके उस हर सवाल का जवाब मिलेगा जो आपको stock trader बनने से रोक रहा है अगर आप stock market में चाहते हैं अपना career बनाना अगर आप एक trader बनना चाहते हैं एक opportunity तलाश ना चाहते हैं stock market से पैसा कवाने की तो इस वीडियो आपके बहुत काम आ सकती है दोस्तों इस वीडियो को skip मत कीज़ेगा ये वीडियो बहुत ही short and precise है जिसमें मैं ऐसे चार बहितरीन steps आपके सामने लेके आने वारा हूँ जिसको अगर आपने religiously और rigorously follow किया तो I can assure you nobody can stop you becoming a stock trader a professional stock trader and a successful stock trader जि हाँ दोस्तों चली आगे बढ़ते हैं वीडियो में देखते हैं कि एक successful stock trader की क्या characteristics होनी चाहिए उसको क्या करना चाहिए क्या activities उसको अपनी life में लेके आनी चाहिए क्या चीज़े उसे निभानी है और किन चीज़ें को follow करना है दोस्तों चाहिए business हो चाहिए sports हो चाहिए आपको कोई army, navy, air force जोईन करनी हो सबसे पहले होती है आपकी training और इस training में जो आप हासिल करते हैं उसे कहते हैं learning education जी हाँ दोस्तों हर कोई stock market की तरफ आना तो चाहता है बट कोई भी उसको learn करके नहीं आना चाहता कोई भी अपने आपको educate नहीं कर सकता तो number one step would be educate yourself education in the terms for example जैसे हमने सुना है stock traders क्या-क्या follow करते हैं वो fundamental study करते हैं वो technical analysis करते हैं technical analysis के अगर हम बात करें तो उसमें बहुत साइज chart patterns हो सकते हैं moving averages होती है Fiboneki retracement हो सकती है बहुत ही famous है MACD हो सकता है RSI हो सकता है दोस्तों बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं जो आपको study करनी ही चाहिए candle six patterns हो सकते हैं price action हो सकता है जो आपने सुना होगा बहुत सारी YouTube videos बहुत सारे अच्छे YouTubers ने बनाई हैं फ्री में ऐसी education available है YouTube के ऊपर उसका फाइदा उठाई है go and educate yourself this is very very important अगर आपने अपने आपको महीने दो महीने या कुछ दिन educate करने में नहीं लगाया तो दोस्तों you are missing something आपको क्या लगता है कि बड़े से बड़ा क्रिकेटर सचिन तंदलकर या विराट कोली ऐसे ही बन गे क्या उन्होंने अपने game की बारिकी को सीखा नहीं क्या Roger Federer अपने आपको ऐच्चपन से ही नहीं बचपन से ही अपने पहले अपको educate किया होगा अगर आज हम राकेज union वाला की बात करें क्या उन्होंने अपने आपको study नहीं किया होगा, क्या इस market को देखा नहीं होगा, क्या Warren Buffett की बात कर रहे हैं, तो क्या वो आज भी study नहीं करते हैं, जी हाँ दोस्तों आज भी अपने आपको educate करते हैं, तो number one rule is educate yourself, दूसरी सबसे बड़ी समस्या आती हैं, लोग मुझे phone करत हैं, वो सब आपको एक अच्छा खासा indication दे रहे हैं, समस्या यह आते हैं, कि जैसे ही आप trade डालने जाते हैं, heartbeat बढ़ जाते हैं, आपके emotions आपके control में नहीं रहते हैं, और आपको trade को loss में book करना पड़ता है, या आपको छोटा सा profit लेके आप बहार आ जाते हैं, जोस्तों पहले उसको 6 महीने की own field training होती है, दोस्तों मैं आपसे 6 महीने नहीं मांगता, बट क्या, मैं आपसे गुजारिश कर सकता हूँ, क्या यह आपसे request कर सकता हूँ, कि lockdown का समय है, आप घर पे हैं, जिन्नों की शिकायत यह थी, sir मैं job करता हूँ, मैं trading कैसे करूँ, मैं full time trader कैसे बनूं, क्या मुझे job छोड़ देनी चीए, दोस्तों यह सही समय है, आप work at home कर रहे हैं, आपके पास ऐसा मोका जरूर होगा, जहां पे आप work at home के साथ साथ में अपनी चीज़ों practice भी कर सकते हैं, number two, सबसे important है paper trading, the practice trading आप जिसे कह सकते हैं, उसके लिए आपको क्या करना ह एक paper trading account खोलना होगा, दोस्तों, paper trading account खोलना चाहते हैं, तो video के description में link दिया है, tradingview.com पे जाएए, website का link है, बहुत common और बहुत famous website है, वहाँ पे आपको virtual money मिलती है, paper trading क्या होती है, virtual money से आप actual market में, actual price में, actual sentiments के साथ काम करते हैं, दोस्तों paper trading करते हैं, एक चीज़ का ध्यान रखना बहुत जरूरी है, जो पैसा आप real जिंदगी में stock market की trading या निवेश में लगाना चाहते हैं, trading या investment में लगाना चाहते हैं, उतने से ही पैसे से paper trading start कीज़ेगा, यह मैं आपको क्यों कह रहा हूँ, दोस्तों देखिए, वहाँ पे suppose कीजी आपको 1,00,00,00,00,00,00,00, मतलब करेंως, 70-75,00,00,00,00,00,00,000,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,. करते हैं, मुश्किल से पैसा जोड के रखा है, stop market में अपना एक career ढूंड रहे हैं, एक opportunity ढूंड रहे हैं, बड़ी तकलीफ होती है, जब वो लोग बिना trading की practice के trading करने होता जाते हैं, सोच के देखिए, आपने कोई net practice नहीं किई, अगर आपको cricket पस रहे हैं, fatal हो सकता है, एक खराब गेंद आपकी जान तक ले सकती है, आप सोच के देखिए, वैसे ही असल जिंदगी में जैसे risk होते हैं, वैसे ही risk involved है, stock market के अंदर में भी, यहाँ, एक खराब decision, एक खराब trade आपकी capital swipe कर सकता है, जो दोस्तों जाईए और अपना virtual trading account पहले खोलिए tradingview.com पर, दोस्तों tradingview को promote करने के लिए मुझे इसमें कोई पैसे नहीं मिल रहे हैं, मैं आपकी help करने के लिए वीडियो बना रहा हूँ, ना ही मुझे किसी sponsor से इसके पैसे मिला, अगर आप अपना actual account खोलना चाते हैं उसका भी link इस वीडियो के description में दिया हुआ दोस्तों, paper trading के फायदे क्या होंगे आप असल मार्केट में, असली भावपे, असली sentiment के साथ में असली price section के साथ में live trading करेंगे पैसा आपका नहीं हुआ, पैसा virtual होगा आप सोच रहे होगे paper trading कब तक करूँ दोस्तों, paper trading कम से का महीने, दो महीने तो बहुत ज़रूरी है महीने, दो महीने उसी एक single discipline के साथ में जो आपने अपने लिए बनाया होगा कि आप किसे एक indicator को follow करना चाहते हैं अहां, paper trading में ये बहुत सारी गलतियां लोग करते हैं कि आज RSI लगा रहे हैं, कल MECD लगा रहे हैं फिर किसी का वीडियो देखा super trend की setting समझ में आगी फिर किसी का वीडियो देखा ballinger band समझ में आगी ऐसा नहीं करना दोस्तों अगर आप multiple indicators का इस्तवाल करना भी चाहते हैं तो आपके एक setup आप उसको बनाइए एक उसी setup के उपर में जो भी आपको directions मिलने वाली हैं जो भी indications उन इंडिकेटर से मिलने वाले हैं उनको collectively देखी और उसी एक single trading platform setup के उपर में पूरे महीने से दो महीने आप practice करेंगे यह आपको मुझे promise करना हुआ कि आप दो महीने से पहले अपनी seat नहीं छोड़ेंगे और एक और promise में आप से चाहता हूँ कि आप कोई भी नया indicator अपने setup में नहीं डालेंगा आप जिस strategy पे काम करेंगे जिस पे आप rigorously practice करने वाले हैं उसी से आपको success मिलने वाली है तीसरी सबसे बड़ी important चीज़ दोस्तों stop market is subjected to market risk market है, market news driven है, sentiment driven है कोई खराब news market को खराब कर सकती है यह एक अच्छी news market को बहुत अच्छा grow करा सकती है आपको हमेशा अपने stop losses को तैय करना होगा this is the third important rule दोस्तों 4 steps की बात करने वाले फाइनल step इसके बाद आने माला है फ्लीज वीडियो को जरूर देखते रहेगा थर्ड important rule is की decide your stop loss अभी आप practice कर रहे हैं आपको पता होना चाहिए कि मेरा loss क्या होगा मेरा risk reward ratio कितना होना चाहिए अपना risk reward ratio तै कि आप 1-2 पे काम करना चाहते हैं आप 1-2-3 पे करना चाहते हैं याप 1-2-4 पे करना चाहते हैं आप short term trader बनना चाहते हैं आप medium term trader बनना चाहते हैं आप investor बनना चाहते हैं याप long term investor बनना चाहते हैं यह सब decide करने के बाद कि आप कैसे trader हैं अपने stop loss को define ज़रूर करना है दोस्तो अगर आप stop loss पर नहीं लगाएंगे क्योंकि आप भी नए हैं, अभी ये mature हैं अभी आप practice करने वाले हैं अभी ये practice आपकी सालो साल चलने वाली है अभी आप virtual practice कर रहे हैं फिर आप real practice करेंगे थोड़े से capital के साथ में दोस्तो stop loss define करने से फायदा क्या होगा आपको पता होगा कि इस market में loss भी होता है दोस्तो stop loss का फायदा क्या है जो लोग शुरुआती दोर में इस market में रहते हैं या जो professional traders होते हैं वो stop loss का इस्तमाल इसलिए करते हैं कि अगर उनकी positions उनके again शरी जाएं तो वो उस loss के लिए तयार है stop your loss कितना loss आप बरतास्ट कर सकते हैं उतना ही risk reward ratio आप रखेगा उसी पे ही practice कीजिएगा don't deviate from your strategy again and again this is the very very important learning which I am telling again and again आप अपनी practice की strategy से बार बार deviate नहीं करेंगे मतलब बार बार उसको नहीं बदलेंगे जो लोग बार बार strategy बदलते हैं बार बार strategies बदलते हैं बहुत सारे वीडियो को देखने के बाद में दोस्तों वो एक successful trader नहीं बन सकते मैं आपको promise कर सकता हूँ अगर आप simple RSI पे भी काम करने ही कोशिश करें और उसको बिलकुल एकदम religiously follow करें जिस तरह से आप अपनी life पे अपनी धर्म को मानते हैं religiously का मतलब है जैसे आप अपने धर्म को follow करते हैं कि boss मैं इस धर्म का हूँ मैं ये follow करता हूँ मुझे तो अपने भवान से ये मांगना है ये डर लगता है मैं इससे बाहर नहीं जाऊंगा दोस्तों वैसा ही discipline आपको अपनी trading के setup के platform पे लेगाना है मैं फिर से repeat करता हूँ number one जो भी fundamental analysis है जो भी technical analysis है जो important indicators है उनको आप follow करेंगे उनको study करेंगे पहले उनके बारे में videos देखेंगे उनके बारे में किताबे पढ़ेंगे जैसे भी आपको educate करना है educate करेगी दूसरा आप अपना paper trading account खोलेंगे tradingview.com पे जाके या किसी भी और पे भी जाके खोल सकते है जो आपको better लगता है tradingview.com बहुत ही simple और अच्छा platform है जो मैं खुद इस्तमाल करता हूँ अगर आपको नहीं मालूम कि कितना loss आप जहल सकते है तो आप एक अच्छे trader नहीं बन सकते चौता सबसे important part don't use margin trading in your early trading practice days दोस्तों वो जो आपके शुरुआती दिन होगे वहाँ पे आप margin trading को बिलकुल भी इस्तमाल नहीं करेंगे ROI कहा जाता है return on investment जो आपकी investment है जो पैसा आपका है जो आपने कमाया यह वो पैसा है जिसके साथ आपकी जिड़ी है आपकी आत्मा जुड़ी है आपके sentiments जुड़ी है अगर आप margin trading लेते हैं आपने लगाए लाख रुपे और broker से ले लिए 20 लाख रुपे जो आपको broker हस्ते हस्ते दे देगा क्योंकि उसको तो brokerage कमानी है उस पैसे पे क्या आपके कोई sentiments होंगे क्या आपकी जिंदगी उससे जुड़ी होगी क्या आपको मालूम है कि वो पैसा कैसे आया है कैसे कमाया है नहीं आपको अपने 10,000-20,000 लाख रुपे से मतलब होना चाहिए जो आपके account में है जो आप निवेश करने में लगाते है उसी में से ही कुछ पैसे को निकालना है अगर आपके अस लाख रुपे है stock market में लगाने के लिए आप तो मैं आपसे request करूँ आप 5-10,000 से practice start कीजिए अगर आपके 10,000-20,000 है तो 1,000-2,000 से practice start कीजिए अब आप पूछेंगे कि इतने कम पैसे से भी stock market में practice होती है बला जी हाँ बिल्कुल होती है ROI का मतलब है return on investment जीतना पैसा आपने लगाया उसके ऊपर क्या return आने वाली है 2,000 के उपर 10% return भी ROI कहलाएगी 20,000 के उपर भी 10% return ROI ही कहलाएगी और 2,00,000 के उपर भी ROI ही कहलाएगी तो जो पैसा आप invest कर रहे हैं उसकी returns की बात कीजिए दोस्तों इस point को मैंने बहुत important क्यों रखा है और सबसे important वो margin ले लेते हैं उनको लगता है broker है 40 time limits 20 time limits दोस्तों बहुत fancy हो गया आज का लेवर्ट बहुत साई broking houses है सभी in fact सभी आपको बहुत साई leverage दे रहे है leverage को लेने में कोई हर्ज नहीं है दोस्तो एक business man भी loan लेता है बड़ जब लेता है जब उसको business करना आता है जब उसको मालूम है कि मुझे business को कैसे explain करना है कहां तक लेके जाँआ इस पैसे का इस्तिमल कहां करना है उस तो अभी आपको पैसे का इस्तिवाल ही नहीं आता अभी आपको stock trading ही नहीं आती तो margin लेना एक suicide है मेरी आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तो इन चार रूल्स को बहुत रिगरसली फूलू कीजिए आप बार बार से कहारा हूँ रिगरसली शिद्दत से डिसिप्लिन से और मैं आपको वादा कर सकता हूँ कि कोई भी आपके अंदर जो जन लेने वाला स्टॉक ट्रेडर उसको कोई रोक नहीं सकता आपको एक प्रफेशनल ट्रेडर बने से कोई रोक नहीं सकता महीने दो मेने छे मेने की प्रेक्टिस जिसने खर ली सोचिए उसकी नहिया पार हो जाएगी बढ़ हाँ कोई किसी को ल जलती होगी आपकी दोस्तों, आपको अपनी accuracy को 80% से उपर लेके जाना है, फिर आपको अपनी real capital से trade करना करके देखना है, जब आपको लगे कि हां मैं अपनी इस reward ratio बनाने लाइक हो गया हूं, मैं इस बाजार में loss जिलने लाइक हो गया हूं, जैसा Warren Buffett कहते हैं, इस नोट के साथ में I would like to say thanks to all of you and thanks for watching this video, वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों share जरू कीजिएगा, bell बटन को प्रेस करके रखिए ताकि सभी notifications आपको मिल जाए और अगर आप ये तक channel आपने subscribe नहीं किया है, तो channel को subscribe करें, मैं हूँ विपल को आशीक आपका दोस्त, thank you so much, good day जहें